नमस्कार दोस्तों, high court ldc exam date आ चुकी है दोस्तों, और उसके लिए आज हम शुरू करेंगे हिंदी की व्याकरण। दोस्तों हिंदी के तेरह टॉपिक हमारे सिलेबस के अंदर दिए गए हैं और तेरह दिन के अंदर वो टॉप क्वेश्चन लेकर आ जाऊंगा जिनसे बार एग्जाम के अंदर आपके पर्सन नहीं जाएगा। दोस्तों 150 क्वेश्चन आने हैं, 300 अंक के रहने वाले हैं, इसलिए हमारी प्रत्येक क्लास, ये नहीं है सिर्फ हिंदी कराऊंगा, इंग्लिश के लिए आपको चैनल बता देता हूं, मेरा ही क्लास है, वहां पर चल रही है 99 क्लासेज। इंग्लिश के क्वेश्चन यहां पर करवाए जाएंगे। हिंदी और जो हमारा जीके है और करंट अफेयर्स है उसकी क्लासें यहां पर रहेगी। इस प्रकार रहेगा जिससे आपका कंप्लीट रिवीजन इन अगले पंद्रह दिनों के अंदर हो जाएगा। बस आपसे यही कहना चाहता हूं, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों। आज की क्लास आप अटेंड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्लास कैसी है, इसलिए कोई भी मिस मत कर देना। यहां से आने के बाद अंत तक बने रहना दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चनों की ओर, बातें हमारी होती रहेगी। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, निम्नलिखित में से किस शब्द का संधि विच्छेद गलत है दोस्तों, बता दीजिए। और सामने दिखाई दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, आराम से आप इसका उत्तर है वो बता सकते हैं कि किसका गलत दिया गया यहाँ पे। जैसे ही आप देखोगे आपको पता चल जाएगा। रमेश, तस्कर, भवदीय और अतएव, किसका गलत है दोस्तों बताइए। सिंपल क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन और एग्जाम के अंदर पूछा जाने वाला क्वेश्चन, किसका गलत है दोस्तों? देखते हैं किन किन साथियों का ये सही होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। पहला देखिए, रमेश, राम प्लस ईस होगा या रमा प्लस ईस होगा? रमा प्लस ईस होगा रमेश का। गुण संधि कार्य कर रही है यहां पे, कौन सी है? गुण संधि दोस्तों, गुण संधि। गुण संधि में क्या होता है? ए या आ के बाद क्या आए? अगर ई या ई आए तो क्या हो जाता है? ए हो जाता है। अगर उ या ऊ आए तो क्या हो जाता है? ओ हो जाता है। समझे आप? अगर री आ जाए तो अर हो जाता है। तो ऑप्शन एक सही है यहां पे आपका। अगला क्वेश्चन, अपेक्षा शब्द में कौन सी संधि है? दीर्घ, वृद्धि, व्यंजन, गुण। अपेक्षा शब्द में कौन सी संधि है बता दीजिए दोस्तों। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आराम से आप इसको बता सकते हैं दोस्तों। बताइए कमेंट करके कि अपेक्षा के अंदर कौन सी संधि है। अभी अभी हमने इसके बारे में देखा है।
बता दीजिए कौन सी संधि है? गुण संधि है। क्या सही है मित्रों? सही है गुण संधि। अपा प्लस इक्सा, कुछ याद आया? ये रहा अप इक्सा, अपेक्षा, हो गया ना सही। इसी प्रकार उपेक्षा भी पूछा जाता है, उप प्लस इक्षा हो जाता है। आगे चलिए, प्रत्येक में कौन सी संधि है? प्रत्येक में अयादि, यण, वर्दी या गुण, बताइए जल्दी से। प्रत्येक में कौन सी संधि है दोस्तों? सिंपल सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है ये, आराम से आप इसका कमेंट करके उत्तर दे सकते हैं, पर्याप्त समय आपके पास है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके उत्तर देना आपको। प्रत्येक का प्रति प्लस एक, ई के बाद ए समान स्वर, समझे आप? पहली बात तो देखिए तय है, बाद में यह है, पहचान बताऊं क्या? ये पहचान होती है दोस्तों। अगर ये, व, र, इनसे पहले अगर आपको इनसे पहले आधा वर्ण मिले ना, तो वहां पर बिना सोचे बिना समझे कौन सी कर देनी है? यण संधि कर देनी है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, परोपकार में कौन सी संधि है? परोपकार में संधि यण, अयादि, गुण या विसर्ग। परोपकार में कौन सी संधि है बताइए जल्दी से। अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए ये, फटाफट कमेंट करना है दोस्तों। देखते हैं किन किन साथियों का सही उत्तर मिलता है। परोपकार में कौन सी संधि है? फटाफट देख लिया हमने इसका उदाहरण पहले। परोपकार में है दोस्तों आपकी गुण संधि। कैसे हुई? पर प्लस उपकार, परोपकार, पर प्लस उपकार, एक के बाद में उ, तो क्या बन जाएगा? ओ बन जाएगा। अगला क्वेश्चन, निश्चल में कौन सी संधि है? निश्चल में कौन सी संधि है? फटाफट कमेंट करके बता दीजिए दोस्तों, निश्चल में कौन सी संधि है? अयादि, विसर्ग, वर्दी या गुण। यहां से आप देखते ही बता सकते हैं निश्चल में कौन सी संधि है दोस्तों। कोई दिक्कत वाला सवाल नहीं है, बहुत ही सिंपल सा सवाल आया आपके सामने, आराम से बता सकते हैं। बताइए देखते हैं, निश्चल है, निश्चय है, यहां पे कौन सी संधि काम कर रही है?
नी प्लस चल, विसर्ग का श बन जाता है, विसर्ग संधि दोस्तों। क्वेश्चन छह, तथा तथापि में कौन सी संधि है? तथापि में कौन सी संधि है बताइए। और ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, अगर आपने संधि पढ़ी है तो ये चीज तो सबसे पहले पढ़ी है। तथापि में कौन सी संधि है दोस्तों? तथापि में कौन सी संधि है, ये पूछा गया आपसे यहां पे। बताइए जल्दी से, देखते हैं किन किन का सही होता है ये। कौन सी है? तथा प्लस अपी, आ के बाद है तो आ हो जाएगा, दीर्घ संधि है। कौन सी है? दीर्घ संधि। क्वेश्चन सात, अन्वेषण शब्द में कौन सी संधि है? अन्वेषण, अन्वेषण शब्द में कौन सी संधि है बताइए कमेंट करके दोस्तों। अन्वेषण का पूछा है और आराम से बता भी सकते हैं आप अन्वेषण, कोई दिक्कत वाला नहीं है दोस्तों, बहुत जगह आपने इसको पढ़ा भी है। तो बता दीजिए अन्वेषण में कौन सी संधि है? अरे डर क्यों रहे हो, वह के पहले आधा अक्षर मिल रहा है आपको न, कौन सी हो गई? यण संधि हो गई दोस्तों। समझे कुछ? बहुत सिंपल चीज होती है संधि, बस आपको दिमाग लगाना है। आगे चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। अंबुर्मी शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। अंबुर्मी शब्द का सही, अब यहां पे देखिए ब के पहले मैं है, लेकिन ये वह र के पहले होना चाहिए, ब के पहले मैं, आप यण मत कर देना। अब बताइए अंबुर्मी शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? बता दीजिए जल्दी से, देखते हैं किन किन साथियों का ये सही होता है। सिंपल सवाल और आराम से आप इसको कर भी सकते हैं दोस्तों। बताइए फटाफट कमेंट करके दोस्तों। अच्छा सवाल है आपके लिए, देखते हैं किन किन साथियों का सही होता है ये। लघुर्मी, मधुर्मी, सिंधुर्मी, सुद्रवय, कौन सी संधि कार्य कर रही है? कौन सी कार्य कर रही है दोस्तों यहां पे संधि? दीर्घ संधि काम कर रही है, अंबु प्लस उर्मी दोस्तों। ओके बादू अगला क्वेश्चन, कौन सा क्रम उचित प्रतीत होता है? परम प्लस तू, वाग प्लस मय, वाग्मय, भाट प्लस मुख, भाटमुख, सद प्लस वेग। यह वदवेग तो सामने ही दिखाई दे रहा है कि गलत है।
बाटमुख गलत है। वाक है प्लस में होता है तब वो आगे में होता है। परम प्लस तू, मैं का, मैं के बाद में त आने पर मैं न में बदल जाएगा, तय वाले पंचम वर्ण में चला जाएगा, तो परंतु ये रहा पहला सही है आपका। क्वेश्चन दसवां, किस क्रम में उचित संधि विच्छेद नहीं है? सम प्लस विधान, धनम प्लस जे, सम प्लस निधि, दिक प्लस नाथ। सम प्लस निधि, देखिए क्या गलती है, कमेंट करके बताइए क्या गलती है इसमें, ये उचित नहीं है, क्यों नहीं है? क्वेश्चन ग्यारह, किस क्रमांक में सही संधि विच्छेद नहीं हुआ? किम प्लस वा किम वा, अभि प्लस एक अभिषेक, राम प्लस आयन रामायण रामायण, सम प्लस तोष। अब यहां पे रामायण का संधि विच्छेद क्या होता है? यहां पे दिया हुआ है रामायण, क्या यह सही है? कभी सही नहीं हो सकता। यहां पे भी गलत, यहां पे भी गलत, तो तीसरा गलत दिया गया है। अगला क्वेश्चन, किस क्रम में अयादि संधि का उदाहरण है? अयादि संधि का उदाहरण पूछा आपको कि किसके अंदर अयादि, एक के बाद ए समान स्वर, ओ के बाद ए समान स्वर, आई के बाद ओ समान स्वर, ओ के बाद ओ, ओ असमान स्वर, आई आई औ आओ। ये आदेश किसमें नहीं मिल रहा? सामने दिखाई दे रहा आपको, आराम से उत्तर दे सकते हो। ये रहा, कौन सी संधि है? ये रहा, ये रहा, ये रहा। अब बताइए, आराम से बता सकते हैं दोस्तों आप। यहां पे पूछा आपको अयादि संधि का ही उदाहरण बताना है। तो देखिए पहली बात तो आपको ए आई ओ औ, पहले जो वर्ण है उसके अंत में ये चीजें मिलने वाली है। इसमें ई मिल रही है, इसमें ई मिल रही है, इसमें ई मिल रही है, गलत तीनों। ये देखिए देई प्लस इनी दाइनी, यह आपका सही है, अयादि का उदाहरण है दोस्तों, समझ गए। अगला क्वेश्चन, जगन्नाथ का संधि विच्छेद है, जग प्लस अनाथ, जगन प्लस नाथे, जग प्लस नाथ, जगत प्लस नाथ। बहुत सिंपल क्वेश्चन, सबको पता है। ये ऐसा उदाहरण है जो आज से पांच साल पहले हर एग्जाम में आता था, जगन्नाथ वाला, और सही रहेगा जगत प्लस नाथ दोस्तों। अगला क्वेश्चन, रत्नाकार में कौन सी संधि है? व्यंजन, गुण, दीर्घ या अयादि? रत्न प्लस आकार, आराम से बता सकते हो कौन सी संधि है। रत्न प्लस आकार, आग की मात्रा आ रही है, मतलब दीर्घ संधि है। कौन सी है? दीर्घ संधि। क्वेश्चन पंद्रह, प्रत्युत्तर में कौन सी संधि है? गुण, यण, विसर्ग या वृद्धि। प्रत्युत्तर में कौन सी संधि है?
ये के बाद आधा तय, मतलब यण संधि है दोस्तों। क्वेश्चन सोलह, गुण संधि का उदाहरण बताना है। गुण संधि का उदाहरण बताना है दोस्तों। गुण, गुण का बताना है, गुण का। ए आ के बाद ई मिले जहां पे, कौन सा है इनमें से? ए आ के बाद ई ई मिले, कौन सी संधि? गुण संधि। ई ई उ उ री ये मिले, ए ओ आर आदेश हो, किसमें दिखाई दे रहा है? ये देखिए महाप्लस ऋषि, महाप्लस ऋषि, महर्षि नहीं होगा, होगा। आ के बाद री आ रहा है, महाप्लस ऋषि, तो देखिए आ यहां पे री, आदेश क्या हो जाएगा? अर, और ये बन गया महर्षि। अगला क्वेश्चन, अंतर्मन शब्द में कौन सी संधि है? स्वर, व्यंजन, विसर्ग या यण। अंतर्मन शब्द में कौन सी संधि है बता दीजिए। सामने दिखाई दे रहा है, ऊपर रह जा रहा है, मतलब विसर्ग का ही बन रहा है, ये विसर्ग संधि है। अगला क्वेश्चन, परमार्थ शब्द में कौन सी संधि है? परम प्लस अर्थ, बताइए। सामने दिखाई दे रहा है मा आ, कौन सी संधि? दीर्घ संधि है दोस्तों। क्वेश्चन उन्नीस, सूर्योदय शब्द में सूर्योदय शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। सूर्योदय जो शब्द दिया गया है इसका संधि संधि विच्छेद करना है, क्या होगा? सूर्यो प्लस दे, सूर्य प्लस उदय, सूर्योदय प्लस ये, सूर्य प्लस उदय। बहुत जगह आपने इस चीज को पढ़ रखा है पहले भी। सूर्योदय क्या होगा? क्या होगा? एक के बाद उ, सूर्य प्लस उदय होगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, अभ्यर्थी शब्द का संधि विच्छेद कीजिएगा, बताइए। यह क्वेश्चन आपको कमेंट करना है, आप अभ्यर्थी है ना, तो कमेंट करके बता दो अभ्यर्थी का संधि विच्छेद क्या होगा दोस्तों। फटाफट दोस्तों देखते हैं किन किन साथियों का यह सही होता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आया आपके सामने, अगर आप इसका ही सही उत्तर नहीं दे पा रहे हैं, मानकर चलिए तैयारी बहुत कम कर रखी है आपने। देखते हैं किन किन साथियों का ये सही होता है। अभ्यर्थी का पूछा है मैंने, तो फटाफट कमेंट कर दीजिए दोस्तों। बहुत ही सिंपल सा है। चलो मैं बता दूं, इसमें संधि है यण आपकी, क्योंकि ये देखिए ये रहा। अब आपको उत्तर बताना सही कौन सा है, बताइए फटाफट। ई के बाद में ए किसमें आ रहा है? अभी प्लस अर्थी, चार नंबर ऑप्शन, इक्कीस नंबर, दयार्द्र शब्द में संधि है, गुण, अयादि, दीर्घ, याण। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, दयार्द्र शब्द में संधि है, दया प्लस आद्र, आ प्लस आ, आ मतलब दीर्घ स्वर संधि है। क्वेश्चन बाईस, निम्नलिखित में से गुण स्वर संधि उदाहरण नहीं है। गुण स्वर संधि का उदाहरण कौन सा नहीं है? गुण का पूछा है यहां पे आपको कि गुण का उदाहरण कौन सा नहीं है दोस्तों। गुण के अंदर बीच में ए, ओ और अर का आदेश मिलेगा, किसमें नहीं मिल रहा है? ये देखिए ए ए ए मिल रहा है, यहां पे ई मिल रहा है, तो ये गुण का उदाहरण नहीं है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, गुड़ाकेश शब्द में संधि है, अयादि, गुण, दीर्घ या वृद्धि। गुड़ाकेश शब्द में संधि है, कौन सी है? अभी अभी मैंने बताया है, बीच के अंदर अगर आपको देखिए, ये देखिए यहां पे ए मिल रहा है, मतलब, मतलब कौन सी संधि? गुण स्वर संधि है दोस्तों। आ गया समझ में? अगला क्वेश्चन, पृथ्वीश्वर शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। पृथ्वी स्वर शब्द का संधि विच्छेद आपको यहां पर करना है दोस्तों। बताइए, देखते हैं किन किन साथियों का ये सही होता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है ये, और सिंपल है तो आप उत्तर भी मेरे को पता है सही देंगे। बता दीजिए जल्दी से। पृथ्वी प्लस ईश्वर, ई के बाद ई, दीर्घ संधि। अगला क्वेश्चन, कामेश्वर शब्द में संधि है, कामेश्वर में कौन सी संधि काम कर रही है? अरे आराम से देखिए मित्रों, यहां पे देखिए ए मिल रहा है, मतलब गुण संधि काम कर रही है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विकल्प में संधि विच्छेद अशुद्ध है? जो अशुद्ध है वो आपको यहां पर बताना है। पहला पुष्प प्लस इंदर, दूसरा सिंधु प्लस उर्मी, तीसरा राम प्लस ईश्वर और चौथा महा प्लस आशय। बताइए मित्रों, गलत, गलत का पूछा ना, गलत कौन सा है? ये रहा आपका सिंधु प्लस उर्मी, सिंधुर्मी, ये गलत है आपका दोस्त। समझे? यहां पे एक एक चीज है ना, उसको आपको नोट करते हुए आगे बढ़ना है दोस्तों। आगे चलिए, गंगेश्वर शब्द में संधि है, गंगेश्वर शब्द है उसमें संधि कौन सी है?
आराम से देख लो, यहां पे बीच में एक ही मात्रा दिखाई दे रही है, गुण स्वर संधि है दोस्तों। क्वेश्चन अट्ठाईस, निम्न में से किस विकल्प में संधि विच्छेद शुद्ध है? जो शुद्ध है वो बता दो आप, बताइए बताइए मित्रों, फटाफट बताइए। अच्छा क्वेश्चन आया आपके सामने, कोई दिक्कत वाला नहीं है, आराम से आप इसका कमेंट करके उत्तर है वो दे सकते हैं दोस्तों। देखते हैं किन किन साथियों का सही होता है। देखिए आप वधुलास को सही कर लेंगे, लेकिन वधु में मात्रा ये आएगी, समझे आप, समझे? ये चीजें आपको नोट करके चलनी है। यहां पे भू प्लस उधर्व है, भूधर्व है, भू प्लस उदर्व है, दीर्घ है आपकी, दीर्घ संधि है ना, भू प्लस उदर्व है, एकदम सही है ये। अगला क्वेश्चन, द्राक्षावलेह शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। चलिए बताइए, सामने दिखाई दे रहा है, आराम से बता सकते हैं आप। आ के बाद ए आ रहा है, पहला ही है द्राक्षा अवलेह। अगला क्वेश्चन, परमाणु ऊर्जा शब्द में संधि है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, देखते ही बता दोगे, देखते ही बता दोगे। परमाणु प्लस ऊर्जा, उ के बाद उ मतलब दीर्घ, मतलब संधि, दीर्घ स्वर संधि। अगला क्वेश्चन, यमुनोर्मी शब्द में संधि कौन सी होगी? यमुनोर्मी शब्द में संधि कौन सी होगी? अरे मित्रों यहां पे चलिए, यहां पे देखिए ओ आ रहा है, गुण स्वर संधि होगी। कौन सी होगी? गुण स्वर संधि। अगला क्वेश्चन, महेंद्र जालिक शब्द में शब्द का सही संधि विच्छेद है। महेंद्र जालिक शब्द का सही संधि विच्छेद है। अब बताइए कौन सा होगा? ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट कमेंट करना है मित्रों, समय नहीं लेना है। ये अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में बन भी सकता है आपके लिए। वृद्धि संधि हो रही है यहाँ पे, अब आपको उत्तर है वो कमेंट करके बता देना है कौन सा सही है। महा प्लस ऐन्द्रजालिक, महा प्लस ऐन्द्रजालिक, कुछ आया समझ में? महेश्वरीय, गंगेश्वरीय, टिकेत, ये इसी के उदाहरण होते हैं। आगे चलिए नेक्स्ट में, गायक व गंगोद शब्दों में संधि है। गायक व गंगोद शब्दों में संधि है, कौन सी है बताइए। सिंपल सा क्वेश्चन, गायक व गंगोद शब्दों में कौन सी संधि है? सामने दिखाई दे रही है, कौन सी संधि है? गायक, गा, आई की ध्वनि आ रही है क्या यहां पे बीच में? देखिए आई की ध्वनि आ रही है ना गायक में, कुछ आ रही है गायक में, आ रही है ना गायक? गे प्लस है क्या, यादी नहीं होगी क्या? दूसरा गंगोद है, यहां पे देखिए बीच के अंदर डबल मात्रा, क्या वृद्धि नहीं होगी यहां पे? होगी, वृद्धि और अयादि, ये रहा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विकल्प में संधि विच्छेद है शुद्ध है? बताइए किसमें गलत है? सदा प्लस एव सदैव, पर प्लस उपकार परोपकार, पूर्व प्लस औपनिवेशक पूर्व औपनिवेशक, ये तो सामने ही गलत दिखाई दे रहा आपको। सु प्लस अल्प सौलभ सही है आपका। अगला क्वेश्चन, स्त्रियोचित शब्द का सही संधि विच्छेद होगा, बताइए। सिंपल क्वेश्चन, और आराम से आप इसका उत्तर भी कमेंट कर सकते हैं। फटाफट कर दीजिए दोस्तों, देखते हैं किन किन का सही होता है। ये सिंपल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाला क्वेश्चन नहीं है दोस्तों। पहली बात तो आराम से देखिए, यहां पे यण संधि काम कर रही है क्योंकि ये के बाद आधा वर्ण आ रहा है, समझे आप। और सही जो उत्तर रहेगा आपका यहां पे वो कौन सा रहेगा? स्त्री प्लस उचित, ई के बाद असमान स्वर उ आ रहा है, ई के बाद असमान स्वर आ रहा है उ, यानी ये हो जाएगा, समझ गए। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस विकल्प में संधि विच्छेद शुद्ध है? शुद्ध, पहला अनु प्लस शिक्षक अन्वीक्षक, सौ प्लस आगत स्वागत गलत, विनय प्लस ये विनय गलत, से प्लस एक सहायक गलत। पहला ही सही है अनु प्लस शिक्षक अन्वीक्षक, अनु प्लस शिक्षक उ के बाद में असमान स्वर, कौन सी संधि काम करेगी? पहली बात तो आगे देख लीजिए, अन्वीक्षक व के पहले आधा वर्ण यण संधि। अगला क्वेश्चन, वृक्ष शब्द में संधि कौन सी है? यह क्वेश्चन बताइए, छोटा सा नाम आया वृक्ष, इस शब्द में संधि कौन सी है बता दीजिए। किन किन साथियों का सही होता है?
देखते हैं किन किन साथियों का ये सही होता है दोस्तों। सिंपल है ये, आराम से आप इसकी कमेंट करके उत्तर दे भी सकते हैं। मित्रों वृक्ष में संधि होती है आपकी, जो होती है कौन सी? कौन सी? यण स्वर संधि दोस्तों। अगला क्वेश्चन, ये नाम भी बहुत सुनते हैं। विधायक शब्द का संधि विच्छेद है। विधायक शब्द का संधि विच्छेद है, क्या होता है? क्या होता है बताइए, बताइए दोस्तों क्या होता है? विधायक का संधि विच्छेद पूछा आपको। विनायक विधायक, अरे विग्रह कर देता हूं, विदे प्लस अक, कौन सी हो गई? देखो देखते हैं, पहला वाला विदे प्लस अक, ऑप्शन ए सही है। संधि है अयादि। क्वेश्चन उनचालीस, निम्नलिखित में से किस विकल्प में वृद्धि स्वर संधि का उदाहरण है? वृद्धि का उदाहरण किसमें दिया गया है जिसके अंदर आपको ऐ और औ की मात्रा मिले? यहां पे तो नहीं है, ये रही। और परमोजस्वी है, इसके अंदर कौन सी संधि काम कर रही है? वृद्धि काम कर रही है दोस्त। पहचानने का तरीका परमोजस्वी, विग्रह भी बताऊं क्या? परम प्लस ओजस्वी हो जाएगा। सॉरी, यहां पे एक ही मात्रा रहेगी, परम प्लस ओजस्वी। अगला क्वेश्चन, प्रिसव शब्द में संधि है। प्रिसव कौन सी संधि काम कर रही है? इसका तो बता दीजिए आराम से, ये तो इतना सिंपल है कि देखते ही बता सकते हो आप। प्रिसव शब्द में कौन सी संधि काम कर रही है? देखते हैं किन किन साथियों का सही होता है ये। इसमें आपकी जो संधि है, यहां पे कुछ औ की ध्वनि नहीं दिखाई दे रही है आपको, दिखाई दे रही है? दे रही है ना मित्रों? तो कौन सी संधि काम कर रही है यहां पे? कौन सी काम कर रही है? आयादि स्वर संधि दोस्तों। क्वेश्चन इकतालीस, प्रसाविका शब्द का सही संधि विच्छेद है, बता दिए कौन सा है? ये भी सिंपल सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, और आराम से आप बता भी देंगे इसको। देखते हैं किन किन साथियों का सही होता है। प्रसाविका, आराम से बताइए दोस्तों, चार ऑप्शन आपके सामने। ये रहा मित्रों, प्रसो प्लस ई का औ के बाद ई यानी असमान स्वर, आदेश आओ, ई मिलेगी वी, ये बन गया ना, बन गया ना यहाँ पे, ऑप्शन ए सही है यहाँ पे। क्वेश्चन बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्वर संधि का अपवाद है? अभिप्सा, अभीष्ट, अद्रोष्ट, अतीत। स्वर संधि का अपवाद यहां पे आपसे पूछा गया है कि जो स्वर संधि का अपवाद है ना, वो आपको बताना है दोस्तों। बताइए, देखते हैं किन किन साथियों का सही होता है। ये रहा अद्रोष्ट, संधि विच्छेद होता है अदर प्लस ओष्ट, समझ गए आप? ये होता है आपका अद्रोष्ट, तो अपवाद है ना ये। क्वेश्चन तैंतालीस, ह्रस्वीकरण के अनुसार स्वर संधि का अपवाद है। ह्रस्वीकरण मतलब आ का ए, दीर्घ ई का ई, समझे आप, एक का ई, ये ह्रस्वीकरण होता है। उ का उ, उ का उ, समझे आप, ओ का उ, ये ह्रस्वीकरण होता है दोस्त। बताइए, जैसे एक उदाहरण दे दूं मैं आपको यहां पे, जैसे हमें यहां पे दे रखा है आठ प्लस अनी, हाँ अनी होगा सही, और इसका ये आ है ना, ये ए में बदल जाएगा, अठन्नी बन जाएगा। ये ह्रस्वीकरण है। कौन सा है, किसमें दिया गया है बताइए दोस्तों। सिंपल क्वेश्चन लेकर आया हूं और एग्जाम आपके लेवल के एग्जाम के, और इंग्लिश के लिए 99 क्लासेज पर जाइए, प्रतिदिन इंग्लिश के जो टॉपिक है उनके क्वेश्चन आंसर इसी प्रकार करवाए जाएंगे। ऑप्शन ए यहाँ पे ए है ना, ये आपका सही रहने वाला है दोस्तों, मार्टिन, समझ गए। अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए ये। आगे बढ़िए नेक्स्ट की ओर। दीर्घीकरण के अनुसार स्वर संधि का अपवाद है। दीर्घीकरण, दीर्घीकरण का एक का आ, प्रथम की बात होती है, ये प्रथम वर्ण, ई का ए, उ का ओ, औ, सॉरी उ का औ हो जाता है। हाँ, ये दीर्घीकरण है। जैसे बताऊं तो सप्ताह प्लस एक साप्ताहिक, समाज प्लस एक सामाजिक, नीति प्लस एक नैतिक। तो अपवाद यहां पे सही किसमें दिया गया है वो पूछा गया आपको। ये गारा प्रतिकार, प्रतिकार, समझ गए। आगे चलिए, गुणादेश के आधार पर स्वर संधि का अपवाद है। गुण के आदेश के आधार पर स्वर संधि का अपवाद बताना है गुणादेश के आधार पर। तो ये भी सिंपल क्वेश्चन आराम से आप बता सकते हैं। बताइए, श्रवण, पवन, प्रक्षेति या गवेषणा। गुण संधि की बात हो रही है तो ये रहा आपका अपवाद इसका। अगला क्वेश्चन, दिग्भ्रम शब्द में संधि है, व्यंजन, यण आदि या गुण। दिग्भ्रम, दिक प्लस भ्रम, बताइए कौन सी संधि है? व्यंजन संधि है दोस्तों। क्वेश्चन सैतालीस, तिबंत शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। तिबंत, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, कमेंट करके बता दीजिए। तिबंत, तीसरा वर्ण आ रहा ना बीच में ब, तो ये किससे गया? प से, तो ये रहा तिप प्लस अंत। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विकल्प में संधि विच्छेद शुद्ध है? सट प्लस आनंद, उद प्लस हार, वाक प्लस देवी, अब प्लस जय। शुद्ध किसमें दिया गया? पहले में ये सट प्लस आनंद सडानन एकदम सही दिया गया है। क्वेश्चन उनपचास, भवन शब्द में संधि है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, देखते ही उत्तर आना चाहिए, यहाँ पे देखते ही उत्तर आना चाहिए भवन का। ये रहा अयादि स्वर संधि दोस्तों। क्वेश्चन पचास, निम्नलिखित में से किस विकल्प में शब्द व उससे संबंधित संधि अशुद्ध है? शब्द दिया गया लेकिन संधि गलत बताई गई है, वो किसमें बताई गई है वो बतानी है दोस्तों। वाघरी व्यंजन है, भावक में अयादि है, पावक में भी अयादि है, गलत दी गई है ये। और तिबादी, तिबादी के अंदर व्यंजन है। क्वेश्चन इक्यावन, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सब व उससे संबंधित संधि शुद्ध है? शुद्ध किसमें है ये बताना आपको। हवन में यण है क्या? कहीं पर भी नहीं है। जगदीश गुण है क्या? नहीं है। शुभंत में वर्दी है क्या? शुभंत कहीं पर आ, वर्दी दिखाई नहीं दे रही है यहाँ पे तो। और षड ऋतु व्यंजन एकदम सही है, षट प्लस ऋतु षड ऋतु सही है एकदम। अगला क्वेश्चन, उद्धरण शब्द में संधि है, उद्धरण में कौन सी संधि काम कर रही है?
कौन सी है? व्यंजन। और याद रख लेना, ये क्वेश्चन सीधा आ सकता है। उत्पल शरण। पितृछाया शब्द का सही संधि विच्छेद होगा, यह बताइए आप, तो बस ये बता दीजिए, व्यंजन वाला बता दीजिए आप। इसका होगा पितृ प्लस छाया, पितृ प्लस छाया दोस्तों। क्वेश्चन चौपन, सनारी शब्द में संधि, सनारी में संधि कौन सी काम कर रही है? डबल न आ रहा है मतलब व्यंजन है, ये रही व्यंजन संधि। और क्वेश्चन पचपन, यहां से पहले आपके लिए इसका उत्तर कमेंट करो। इंग्लिश के लिए 99 क्लासेस क्लासेस शुरू कर दूंगा। दूसरी बार 99 क्लासेस हमने चैनल इसलिए शुरू किया है जिससे आपको प्रतिदिन का करंट अफेयर्स मिल सके। प्रतिदिन का करंट अफेयर्स है वो इस पर आपको मिल जाएगा, समझ गए? तो सभी साथी वहां पर भी हमारे साथ जरूर जुड़े। शरतकाल शब्द का सही संधि विच्छेद है क्या होगा? शरद प्लस काल होगा दोस्तों। तो ये पचपन क्वेश्चन आज हमने संधि के देखे। अभी बारह टॉपिक्स हैं ऐसे हमारे हिंदी व्याकरण के, बारह के बारह टॉपिक करेंगे। इसके अलावा करंट अफेयर्स के जो भी क्लास आज के बाद आपके लिए आएंगे वो हाईकोर्ट एलडीसी के लिए ही रहेगी, तो उनको जरूर अटेंड कर लेना। और कला संस्कृति है, इतिहास है, भूगोल है, इनकी मैं मिक्स क्लास लेकर आऊँगा पूरे टॉपिकों की, जिसमें 400, 500, 600 क्वेश्चन है वो आपको करवाऊंगा। तो जो भी क्लास है आप चैनल पर जुड़ गए, नई क्लास आएगी हाईकोर्ट एलडीसी तक ही आएगी 12 मार्च तक, उसको जरूर अटेंड कर लेना। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। अपना स्कोर कमेंट करके बता देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक और अपने मित्रों तक पहुंचा देना। जय हिंद, जय भारत।